मैं सीदे खांता हूँ मैए मुंद्राल मेरे दर्शक जूड़ गये हैं इस वक्स ग्वालियर से महेश क्या सोचते हैं जोफली जो लोग कहते हैं आतंकबागा अच्छा भी होता है आतंकबागा बूरा होता है आपकी क्या सोच अफूरी इम पराम करता हूं मैं यह कहना चाहता हूँ, आतंक बाद केवल और केवल आतंक बाद है, मानपता का दुश्मन है, यह वो सर्फ है जब तक इसका फन न पुचलने जाएगा, जब तक इसका अनुकोई राष्टा है नहीं, और आतंक बाद को कोई अगर दो भालों में बारता है, वो मानपता के स गलती किया, अफगानिस्तान को, अफगानियों को इस हालत में छोड़के, कि उनके साथ जितना वड़ा अन्याय हो रहा है, यदि अमेरिका अपनी विवेखपून दुश्टी से वह कर रहा होता, तो आज ये इस्तिती नहीं बनती, मैं कहना चाहता हूँ कि हर कीमत पे आतं इतना ही वक्त है, मैं सीधे आजे जी के पास चलता हूँ, आजे जी बताइए, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ये टरम अमेरिका से ही निकला और इसके लिए चाहे बुश एड्मिनिस्टेशन जिम्मेदार हो, चाहे बराक उबामा हो, चाहे डोनाल्ड ट्रम्प हो, चाह बिडन साब हो, बिडन साब तो बराक उबामा के साथ काम कर चुके है, गुड तालिबान और बैट तालिबान ये टरम एक वक्त अमेरिका से ही डेवलप हुई थी, मुझे बताइए, आपको भी लगता है, गुड टेरिजम और बैट टेरिजम होता है, क्या टेरिजम तो इसको तो कोई भी यह विक्ति नहीं कह सकता कि वो गुड या बैड टेरिरिसम है टेरिरिसम और उसके खिलाफ हमें लड़ना चाहिए लेकिन जहां पहले भी इस इसी चर्चा में जो पाकिस्तान चाहिना और उसका जो कंबिनेशन की बात कर रहे तो उसमें एक और नेशन ह उसको प्रिक नेशन कह रहे हैं अभी पाकिस्तान रश्या इरान और चाहिना जिसमें तमाम कैबिनेट मिनिस्टर्स आतंगवा दिये हैं हाँ जी हाँ जी तो ये एक चिंता का विशह है और अमेरिका इसके ओपर नजर रखे हुए हैं और इसके ओपर जो जो उनका एक्शन आने के लिए साल का बारा से 15 बिलियन डॉलर चाहिए होता है वह अपने देश में सिर्फ 5.0 Mark gullins को बाके ओर पास इसके लिए उसको उनकी सर्ते मान करना पढ़ेगा और करना पढ़ेगा तो ये आप को वेस्टेनेशन के पास चाहिना देदेगा सब देखते हैं चाहिना अभी तक किसी कंट्री को इंडिया में फोड़ो हमसे ले लो सेवन बिलियन डॉलर अगर होफुली ऐसा कभी कुछ ऐसा हो नहीं लेकिन यह सारी बाते जो है अभी उबर के आ रही हो यह सिनेरियो डेवलप हो रहे हैं और इनके ओपर अभी काम हो रहा है